देखो बच्चों, मैं आप सभी को बता दूं कि यूनिट वन लगभग आपका तैयार हो चुका है। तो आज मैं यूनिट वन के ऐसे क्वेश्चंस देने वाला हूं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंट नोट्स के माध्यम से मैं ये बना के लाया हूं ताकि यूनिट वन तैयार करने वाले बच्चों को ये पता चले कि यूनिट वन से कैसे क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं। तो पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं दूंगा और उस पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को तैयार कर लिए आप तो आप समझ जाओ कि दस नंबर आपका हंड्रेड परसेंट फिक्स है। दस से बारह नंबर के सवाल उससे हंड्रेड परसेंट आने हैं और आपको ये पता चल जाएगा कि हमारा यूनिट वन पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब किताब का झंझट छोड़ दीजिए क्योंकि Pandey ji Technical ऐप पर पेड नोट्स सिर्फ निन्यानवे रुपीज में बेटा मिल रहा है और पेड कोर्स जो 1st Semester का है वो आपको मिलने जा रहा है बेटा कितने में, एक सौ निन्यानवे रुपए में। आप इसको ले सकते हैं, खरीद सकते हैं और अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। पेड नोट्स में अभी आपको मैं वीडियो के लास्ट में पेड नोट्स दिखा दूंगा कैसे मिलता है पेड नोट्स। पेड नोट्स में आपको सारी चीजें लिखी रहेंगी, कोई किताब खरीदने की जरूरत नहीं है और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यूनिट वाइज आपके दिए रहेंगे ताकि आप अगर उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को तैयार कर लेते हैं तो आपका काम हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहला काम यूनिट फर्स्ट से जो मैं आपको देने वाला हूं क्वेश्चन वो ये है, ध्यान से देखिएगा। आमतौर पे केमिकल बॉन्डिंग से दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिनमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है हाइड्रोजन बॉन्ड से रिलेटेड। ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्ड जो कि आपका एच टू ओ के बीच में काम करता है, एच एफ के बीच में काम करता है। ठीक है, तो हाइड्रोजन बॉन्ड से क्वेश्चन आते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपको ये तैयार करना है कि हाइड्रोजन बॉन्ड क्या होता है, उसके टाइप क्या क्या होते हैं। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन आपको तैयार कर लेना है, जो सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है वो ये है। देखिए, आमतौर पे या तो आयनिक बॉन्ड पूछ लेगा या तो कोवेलेंट बॉन्ड पूछ लेगा, मतलब आयनिक बॉन्ड या सहसंयोजक बंध में कोई भी एक पूछ लेगा। लेकिन हमेशा हम ये देखते हैं कि आयनिक और सहसंयोजक के अलावा भी चीजें पूछ ली जाती हैं, तो इसलिए हमने डिफरेंस टाइप का क्वेश्चन बना दिया कि आयनिक बंध और सहसंयोजक बंध में क्या डिफरेंस होता है, इस डिफरेंस को आप बताइए और इस डिफरेंस को आप क्लियर कीजिए। ठीक है, तीसरी चीज जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है सॉल्यूशन वाले चैप्टर से रिलेटेड। अब आप सॉल्यूशन वाले चैप्टर को देखोगे ना तो आपको मालूम चलेगा कि ये नया जुड़ा हुआ है, पूरा मार्केट में एकदम नया है। तो सॉल्यूशन से बोर्ड एग्जाम में भी काफी क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन सॉल्यूशन का जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो ये है मोलरता से रिलेटेड, नॉर्मलता से रिलेटेड क्वेश्चंस आपका। ठीक है, आयतन प्रतिशतता और भार प्रतिशतता, ये सारी चीजें तो मान लीजिए छोटी छोटी चीजें हैं, तो डिप्लोमा लेवल पे ये चीजें पूछे जाने के चांसेस कम हैं। लेकिन ये जो क्वेश्चन है मोलरता से आप क्या समझते हैं तथा नॉर्मलता से आप क्या समझते हैं, इसका परिभाषा और इसका पूरा एक या तो न्यूमेरिकल या तो पूरा डेफिनेशन टाइप का पूरा क्लियर आपका होना चाहिए, क्योंकि यहां से ये चीजें पूछी जानी है आपकी। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका होता है, देखिए या तो क्वांटम संख्या पूछ लिया जाता है या फिर कोई परमाणु मॉडल उसकी डिटेल व्याख्या पूछ ली जाती है। तो देखिए क्वांटम संख्या थोड़ा सा हल्का कठिन भी है और अच्छा टॉपिक है, तो क्वांटम संख्याएं सबसे ज़्यादा चांसेस रहता है पूछे जाने का। तो मैंने क्वांटम संख्या को टॉपिक में इंक्लूड कर लिया है कि भाई क्वांटम संख्या आपको पूछा जाना है, क्वांटम संख्या आपको बताना है। उसके बाद आप आओगे तो आपको पता चलेगा बोर का परमाणु मॉडल की व्याख्या। क्योंकि इतना सारा आपके पास परमाणु मॉडल है, वो आपका बोर का भी परमाणु मॉडल है, रदरफोर्ड का भी परमाणु मॉडल है, तो इसमें से कोई ऐसी व्याख्याएं आपसे करवाया जा सकता है जो आपके लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो बोर का परमाणु मॉडल या रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, ये दो में से आप एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फिक्स मान के चलिएगा कि आएगा। बाकी अगर आपने ये पांचों क्वेश्चंस तैयार कर लिया तो आप इतना समझ जाना यूनिट वन आपका क्लियर है। और यूनिट वन को और क्लियर करने के लिए Pandey ji Technical ऐप अभी अपने मोबाइल फोन में इंस्टॉल कीजिए और Pandey ji technical app install करके पेड नोट्स लीजिए जो कि नाइन्टी नाइन रुपीज़ में है, और पेड कोर्स लीजिए वन नाइन्टी नाइन में। कोई बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, जितना इंपॉर्टेंट हम बताएंगे अगर आपने उतना इंपॉर्टेंट कर लिया तो हंड्रेड परसेंट है, आपको पास कराने की गारंटी फिर हमारी है। ठीक है, तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है और आराम से अपने सेमेस्टर परीक्षा की तैयारी करना है Pandey ji Technical ऐप के साथ। और अपनी बेहतरीन तैयारी के लिए एक वीडियो को लाइक भी करना है ताकि इस तरीके की वीडियोस आपके पास कंटिन्यू आती रहे। Bye bye, take care.